नमस्कार, Tez Haryana पर लगातार हम आपको घग्गर नदी से जुड़ी हर अपडेट बता रहे थे, लेकिन आज मैं जिस जगह पर हूं वो राजस्थान कैनाल आईजीएनपी का साइफन। सबसे पहले हम आपको वो तस्वीर दिखाते हैं। आ, ये पूरा वो इंटेक स्कैप के गेट को उठवाने का, नीचे डाउन अप करने का पूरा जो सिस्टम ऊपर का है, एक पूरे का पूरा सिलसिला है। बड़ी क्रेन यहाँ पर मोटर्स की मदद से इनको उठाया जाने का सिलसिला। लेकिन इन सब के बीच में आपको सबसे पहले तस्वीर दिखाते हैं। और सबसे वाइड एक्सक्लूसिव Tez Haryana के जरिए आप तस्वीर देखेंगे। आ, सबसे बड़ी राहत देने वाली यही आईजीएनपी ने ना सिर्फ हरियाणा बल्कि राजस्थान के तमाम खतरों को टालते हुए आज समूचे इस इलाके को खतरे से बाहर कर दिया है, क्योंकि अब बाढ़ का खतरा टला है। निश्चित तौर पर सब लोगों के लिए एक राहत, एक खुशखबरी है कि यहां पर आईजीएनपी से आप तस्वीर देख पा रहे हैं कि अब आईजीएनपी के वो एस्केप के 10 गेट थे उनको भी बंद कर दिया गया है, क्योंकि इसी एस्केप के जरिए घग्गर का करीब 5500 क्यूसिक जो पानी था वो जब घग्गर उफान पर थी तो जीवनदायिनी बनकर जो आईजीएनपी, जो राजस्थान की लाइफलाइन जानी जाती है, इसी राजस्थान कैनाल ने तमाम इलाकों का भार हल्का किया। और अब यहां पर पूर्ण तरीके से घग्गर शांत हो गई है, आ, क्योंकि लगातार जो जलस्तर है वो पिछले कई दिनों से डाउन जा रहा है। और पिछले अगर चार दिनों की बात देखेंगे तो करीब करीब पंद्रह हजार क्यूसिक पानी का जो स्तर है वो नीचे चला गया है। और आप पूरा वाइड आपको कैमरामैन यहाँ से दिखा रहे हैं, यहाँ से आपको एक पूरे का पूरा समंदर नजर आता है। लेकिन जिस वक्त हम आपको लगातार यहाँ से जब रिपोर्टिंग दिखा रहे थे तो यहाँ की तस्वीर काफी भयावह थी, क्योंकि यहाँ पर पानी उबाल मार रहा था और सब कुछ बड़ा संकट में नजर आता था। लेकिन इसी संकट को हरने का काम आ, सबसे अगर बड़ा किया तो वो आईजीएनपी ने किया। और इस इसी गेट आप देखेंगे जो यहाँ पर करीब करीब पानी जब चला तो वो फासला है वो करीब करीब यहाँ पर पांच से सात फीट गहरा है, जो अंतर ये बता रहा है जो पानी नीचे गया डाउन। यहाँ से बहुत बड़ा एक जंगल इसके अंदर था, इसको उठा पाना बहुत अपने आप में चुनौती था। और राजस्थान प्रशासन यहाँ पर कलेक्टर, तमाम एसपी, प्रशासनिक अधिकारियों ने, इरिगेशन डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट ने दिन रात इसे चुनौती मानकर इस काम को रेस्क्यू किया और इसे करीब दस दिनों के बाद इन गेट को खोला गया। तो आप देखेंगे यहाँ पर इतनी बड़ी मात्रा में मिट्टी थी जिन्हें पोकलैंड की मदद से जेसीबी लगाकर, ट्रॉले लगाकर यहां से इस मिट्टी को इससे दूर ले जाया गया। उसके बाद यहां से पूरा घग्गर का रास्ता खोलने के बाद इस पानी को आईजीएनपी के अंदर डाला गया। अब आपको दूसरी तस्वीर भी मैं दिखा रहा हूं। ये इंदिरा गांधी राजस्थान नहर है जिसमें अब पानी छोड़ दिया गया और इसके तमाम जितने भी दस दरवाजे हैं, क्योंकि जैसे ही डाउन नीचे गया था घग्गर का तो पानी यहाँ पर सिर्फ 1000 क्यूसिक ही आना रह गया था बाकी। तो तब यहाँ पर विभाग ने इस 10 इस कैप को बंद करवा दिया और अब जो लाइफलाइन जो यहाँ पर सबसे बड़ी जो उत्तर भारत की नहर राजस्थान कैनाल है, उसमें भी अब पानी आने के बाद जो विधिवत रूप से जो राजस्थान के अंदर पानी जाना है वो शुरू हो गया है। तो सबसे बड़ा सैल्यूट तो राजस्थान प्रशासन को बनता है। यहाँ के स्थानीय जितना भी प्रशासन था उनकी मेहनत रंग लाई है। निश्चित तौर पर सिरसा ओटू का खतरा यहीं से टला और इसी अगस्त में आईजीएनपी से 13,500 क्यूसिक पानी मिलेगा और 31 जुलाई से चार में से दो समूह में नहरें चलेगी। बीएमसी की बैठक में ये सबसे बड़ा जो फैसला है वो लिया गया है। जो कि आर डी छह सौ उनतीस पर बनाए गए इंटैक्ट जो इंस्ट्रक्चर था उसके जो बुधवार को 10 गेट बंद कर दिए गए और 10 दिन पहले हरियाणा के पानी की आवक अचानक बढ़ने के कारण यहाँ पर टिब्बी सहित हनुमानगढ़ पीलीबंगा तहसील क्षेत्र में बाढ़ की आशंका उत्पन्न होगी। तो उसी के बाद छह सौ उनतीस पर एस्कैट जो गेट है वो खुलवाए गए थे और आईजीएनपी में डाइवर्ट किया गया था। इससे बाढ़ का खतरा भी टला, पानी की आवक कम होने के कारण अब इसमें इसे पूर्ण तरीके से जो बंद है वो कर दिया गया है। तो सबसे बड़ी जो यहाँ पर किसानों में जो आईजीएनपी के किसान चार में से दो ग्रुप की नहरें एक साथ चलाने की मांग कर रहे थे, डिमांड अब पूरी हो जाएगी। आरडी छह सौ उनतीस पर एस्कैप के सभी गेट बंद कर दिए गए हैं। तो सबसे बड़ी जो राहत है अब लोगों को वो मिल गई है। तो ये हमने एक्सक्लूसिव आपको तस्वीरें यहाँ से दिखाने की कोशिश की है और thank you IGNP जिसने इस घग्गर के खतरे को टालने के लिए दो दशकों में इस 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 कैप के लाइफ में पहली बार इसको यूटिलाइज किया गया, इस्तेमाल में लाया गया और इसका डेमो एकदम सक्सेस ओके टेस्टेड रहा। आने वाले वक्त में भी अगर कभी खुदा न करे ऐसा ना हो हम कहते हैं, लेकिन आपदा कभी किसी को तारीख और साल बताकर नहीं आती है, वो आती है और अपना जिस तरीके से प्रकृति को कुछ पसंद होता है वो होता है। लेकिन जब संसाधन पर्याप्त हो तो फिर किसी भी खतरे को टाला जा सकता है। ऐसे में राजस्थान प्रशासन की एक दूरगामी सोच थी और हरियाणा का सहयोग था साथ में कि इस घग्गर के खतरे को हम टाल पाए हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।